South Africa versus India का tour होने वाला है। उस tour से पहले जिसको कह सकते हैं ना, न्यूज़ पे न्यूज़ आई जा रही है। वो क्या न्यूज़ है? सबसे पहले जो इंडिया के लिए सबसे बड़ी टेंशन वो ये है कि साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में कैसे हराना है, क्योंकि अगर देखा जाए ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा दिया है, न्यूजीलैंड को भी अभी अपने घर में हरा दिया, लेकिन जो साउथ अफ्रीका की टीम है ना, ये वाहिद टीम है जिसने इंडिया को बड़ा टफ टाइम दिया जब भी इंडिया साउथ अफ्रीका के अंदर खेला है, specially in test matches. ODI और टी ट्वेंटी में तो इंडिया हरा दी थी, लेकिन जहां बात आती है टेस्ट मैचेस की, टेस्ट सीरीज की, तो साउथ अफ्रीका में अभी तक इंडिया कोई ऐसी परफॉर्मेंस नहीं दे पाया। तो ये बहुत बड़ी जिसको कह सकते हैं ना अपॉर्चुनिटी है विराट Kohli के लिए। लेकिन जो टेंशन है बढ़ती जा रही है इंडियन टीम के लिए वो क्या है? सबसे पहले तो रविंद्र जडेजा ने मना कर दिया, वो वेकेशन के ऊपर है, वो अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं तो वो टीम में नहीं है। अक्षर पटेल भी अनफिट हो चुके हुए हैं। इसके बाद बात करते हैं जो सबसे बड़ी न्यूज़ थी वो थी Rohit Sharma, जो कि आज पता चला कि वो भी इंजर्ड हो गए हैं। क्या वजह है, क्या इंजरी है, ये मुझे नहीं पता, लेकिन इतना मुझे ज़रूर पता है कि वो इंजर्ड हो गए, उनकी जगह कोई और ओपनर टीम के अंदर आ गया। तो ये सबसे बड़ा जिसको कह सकते हैं ना एक स्टॉप लग गया इंडियन टीम के ऊपर, क्योंकि अगर देखा जाए दो हज़ार इक्कीस की परफॉर्मेंस में तो Rohit Sharma की ओपनिंग के अगर हम स्टैंड्स देखें, स्टैट्स देखें तो इंग्लैंड में इन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। न्यूजीलैंड के खिलाफ तो ये खेले नहीं, लेकिन इंग्लैंड में बड़ी अच्छी इन्होंने परफॉर्मेंस दी थी और एक अच्छा ओपनर नज़र आ रहा था, एक हर तरफ खेलने वाला जिसको कह सकते हैं ना कूल एंड काम ओपनर नज़र आ रहा था। के एल राहुल के साथ इनकी अच्छी जिसको कह सकते हैं ना साझेदारी बनती थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली Rohit Sharma out हो गए सीरीज से। और जो सबसे बड़ी जिसको कह सकते हैं ना टेंशन इंडिया के लिए वो ये है कि विराट Kohli ने भी मना कर दिया कि वो ओडीआई नहीं खेलना चाहते, वो अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। अब एक बात आती है, वो बात ये है कि क्या वजह है कि विराट Kohli जिसको कह सकते हैं पहले न्यूजीलैंड के खिलाफ भी उन्होंने रेस्ट किया, उसके बाद टेस्ट मैच खेलने आए, और अब जब बात आई है कि Rohit Sharma को कैप्टन बना दिया गया वाइट बॉल का, तो क्या यही रीज़न है कि विराट Kohli अब कह रहे हैं कि मैं वाइट बॉल Cricket से जिसको कह सकते हैं ना अपना रास्ता अलग कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे अब जो कह सकते हैं ना पर्सनली वो अंदर से हर्ट हुआ, वो क्या ये हो सकता है, क्या यही वजह है कि वो सच्ची में फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं? तो ये बड़े सारे क्वेश्चन मार्क हैं, क्योंकि बीसीसीआई और विराट Kohli की थोड़ी अनबन तो हुई थी, हम सब जानते हैं, क्योंकि वो चाहते थे कि टी ट्वेंटी की कैप्टनसी वो छोड़े, लेकिन ओडीआई में वो खुश नहीं थे, वो चाहते थे कैप्टनसी करना, लेकिन बीसीसीआई ने अच्छा समझा कि वो एक ही बंदे को दोनों फॉर्मेट का कैप्टन बना दे। तो Rohit Sharma test से आउट हो गए, विराट Kohli test matches खेलेंगे, लेकिन विराट Kohli ODI नहीं खेलेंगे, और मे बी Rohit Sharma भी ओडीआई ना खेलें क्योंकि उनकी इंजरी का पता नहीं, अगर वो रिकवर करके तो वो ओडीआई में खेलेंगे और कैप्टनसी भी करेंगे। अब जो मेन सवाल आता है कि Rohit Sharma की जगह टीम में कौन खेलेगा, जो ओपनर है वो तो खेलेगा नहीं, लेकिन प्लेइंग इलेवन को देखा जाए तो इंडिया के पास ऑलरेडी दो अच्छे ओपनर हैं, के एल राहुल और मयंक अग्रवाल। दोनों ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है पिछली सीरीज के अंदर, तो दोनों खेल सकते हैं। और रही बात इसको कह सकते हैं विराट Kohli भी होंगे, अजिंक्य रहाणे भी होंगे, ऋषभ पंत भी होंगे, श्रेयस अय्यर भी होंगे, और बॉलिंग तो इनकी अच्छी है ही। तो मतलब कि इंडिया की टीम वीक नहीं है, बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है। अगर जो मुझे वीक टीम नज़र आ रही है वो है साउथ अफ्रीका की टीम, क्योंकि वो भी जिसको कह सकते हैं ना बन रही है, वो भी पूरी सेट नहीं है, उनको टाइम लगेगा बनने में, तो उनको तो मुझे लग रहा है कि इंडिया हरा देगा अफ्रीका को अफ्रीका में, लेकिन अगर हम हिस्ट्री देखें तो हिस्ट्री को देखते हुए नहीं लगता कि कोई चांस नहीं है इंडिया का साउथ अफ्रीका के अंदर, क्योंकि बाउंसी ट्रैक है और बड़ा मुश्किल हो जाता है जीतना। तो let's see क्या बनता है। आप ज़रूर कमेंट्स में बताएं कि आपको क्या लगता है कि विराट Kohli क्यों नहीं खेलना चाहते ODI की सीरीज़, आप ज़रूर बताएं। Rohit Sharma की इंजरी कितनी बड़ी साबित हो सकती है इसके बारे में ज़रूर बताएं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।